चीज़ केक्स में मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है no bake blueberry cheesecake. Cheesecake originally बनता है बेक करके, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है वो, लेकिन मुझे पसंद है शॉर्टकट वाला हमारा no bake blueberry cheesecake, जिसको आप लोग बिना किसी गैस के आप लोग इसको बना सकते हो। एकदम परफेक्ट cheesecake बनता है, मेरा बहुत फेवरेट है और आपको भी पसंद आएगा। रेसिपी शुरू करते फटाफट। यहाँ पे मैंने लिए है 200 ग्राम, यानी कि दो पैकेट, जो पंद्रह बीस वाला पैकेट आता है ना, दस रुपये वाला शायद आता है। तो वैसे दो पैकेट्स मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट्स लिए हैं, तो मैंने उसके लिए लिया है आधा कप मेल्टेड बटर, ठीक है। एक कप मैंने यहाँ पे क्रीम चीज़ ली है, ये घर पे बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ऑलरेडी चैनल पे वीडियो डाला हुआ है मैंने। एक कप मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम ली है जो केक्स में इस्तेमाल होती है, ऑलरेडी मीठी होती है तो इसलिए मैंने एक कप ली है, और चीनी मैंने इसके लिए फिर कम ली है। एक टीस्पून वनीला एसेंस लिया है मैंने, और चीनी मैंने ली है one fourth cup cream cheese के हिसाब से सिर्फ, क्योंकि व्हिपिंग क्रीम में तो ऑलरेडी मिठास है। और ये हमारा ब्लूबेरी कंपोट जो मैंने आपको आगे बताना बनाना बताऊंगा। तो एक कप ब्लूबेरी मैंने ली थी यहाँ पे, मतलब 200 ग्राम ब्लूबेरी थी, एक टेबल स्पून चीनी ली थी और एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। ये लगेंगी हमको ब्लूबेरी कॉम्पोट बनाने के लिए। फटाफट रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले ब्लूबेरी कॉम्पोट बनाना बताता हूँ। तो एक कप ब्लूबेरी में हमने एक टेबल स्पून चीनी डाल दी इस प्रकार से, और इसको भी हमने लो फ्लेम पे पकाते रहना है जब तक कि चीनी हल्की सी पिघल नहीं जाती। बहुत ज़्यादा नहीं पिघलाना, हल्की सी पिघलनी चाहिए। और अभी हमने इसमें जो कॉर्नफ्लावर लिया था उसको हमने पानी में डाल के इसकी एक स्लरी बना ली। आधा कप पानी डालना है मैंने, क्योंकि मैंने ये डाई ड्राइड ब्लूबेरीज इस्तेमाल की थी ना, तो इसमें एज सच कोई जूसेस नहीं थे। फ्रेश ब्लूबेरीज रह रहे हो तो ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और बस इसको पका ले जब तक ऐसा गाढ़ा सा पेस्ट नहीं हो जाता, और ठंडा करने के लिए रख दीजिएगा। अब यहाँ पे हमने हमारे जो बिस्किट्स लिए थे वो सारे पीस लिए यहाँ पे, और अब हमने इसके अंदर डाल देना है हमारा बटर। और मुझे ना ये बटर और बिस्किट्स वाला मिक्सचर मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है cheesecake में, तो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा भी बना रहा हूँ। बहुत अच्छा लगता है मुझे खाने में, सबसे ज़्यादा फेवरेट है मेरा, मुझे बहुत पसंद आता है ये। अब ये हमने बटर और मिक्सचर बिस्किट का मिक्सचर जो है वो केक टिन में डाल देना है। तो ये cheesecake का स्प्रिंग मोल्ड है, आप लोग रिंग मोल्ड भी ले सकते हो या कोई भी मोल्ड जो cheesecake के लिए यूज़ होता है, ईजिली मार्केट में अवेलेबल है। इसके अंदर ये मिक्सचर डाल के अच्छे से दबा के इसको फ्रिज में रख देना है जब तक अगला मिक्सचर नहीं तैयार हो जाता। तो यहाँ पे हमने व्हिपिंग क्रीम ली हुई है हमारी, इसको अच्छे से बीट कर लेंगे हम लोग। विप करना है इसको, पीक्स वगैरह नहीं लाने, बस तीन चार मिनट विप कर लीजिएगा हाईएस्ट स्पीड पे। मकसद बस ये है कि क्रीम चीज़ को और हमारे क्रीम को हमने अच्छे से बीट करना है। ये देखिए अच्छे से इसमें वॉल्यूम आ चुका है, पीक्स वगैरह कुछ नहीं चेक करने, तुरंत इसके बाद हमने हमारी क्रीम चीज़ इसके अंदर डाल देनी है। और ये घर पे मार्केट से बढ़िया क्रीम चीज़ आप लोग बना सकते हो, यकीन मानिएगा। इसका रेसिपी आपने जाके ज़रूर देखना है, बहुत महंगा मिलता है यार मार्केट में क्रीम चीज़, एक सौ अस्सी रुपये का दो सौ ग्राम या कुछ मिलता है हमारे यहाँ पे, तो बहुत महंगा है। अब ये इसमें हमने डाल दी पाउडर शुगर और वनीला एसेंस, बस इतनी ही चीज़ इसमें डालती है और कोई भी चीज़ इसमें नहीं जाती, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मुझे। इसका सेकेंड लेयर भी बहुत पसंद आता है।
तो इसको अभी हमने अच्छे से बस मिक्स कर लेना है। आप लोग चाहे तो इसमें मशीन भी चला सकते हो, मैं भी चलाऊँगा, लेकिन चीनी डाली थी ना तो वो तुरंत उड़ती है मशीन चलाने से, इसलिए पहले थोड़ा सा स्पैचुला से मिक्स कर लिया और एक दो मिनट बस मशीन में इसको हम लोग चला लेंगे। तो cheesecake में मेरी सबसे फेवरेट लेयर होती है बिस्किट और बटर की, उसके बाद होती है ये क्रीम वाली मिक्सचर और थर्ड नंबर पे आता है मेरा कोई भी कॉम्पोट, मतलब आप लोग ब्लूबेरी का बना सकते हो, स्ट्रॉबेरी का, मलबेरी का, क्रैनबेरी का, कोई भी बना सकते हो। तो मेरा उल्टा है, मतलब नीचे से लेकर ऊपर तक की लेयर्स मेरी फेवरेट लिस्ट में आती है। इसको बस एक बार अच्छे से मिक्स कर लो और हमारा ये मिक्सचर तैयार है। ये ऐसे भी आप लोग आइसक्रीम स्टोर भी कर सकते हो इसको, तो वैसे भी आप लोग खाने में इसको खा सकते हो, या फिर ऐसे भी नॉर्मल क्रीम के हिसाब से आप लोग इसको खा सकते हो। बस अभी हम लोग इसको अच्छे से फैला देंगे हमारे ये cheesecake के मिक्सचर पे, मतलब जो बटर और बिस्किट्स का मिक्सचर था उसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे इसको। टैप करेंगे 10 से 15 बार ताकि ये इवन आउट हो जाए और कोई भी एयर बबल्स हो तो निकल जाए। और बस हमने इसको अच्छे से फ्रीज़र में रखना है एक से डेढ़ घंटे के लिए। और जब उसके बाद हमने इसमें डाल देना है हमारा ब्लूबेरी कॉम्पोट, ठीक है। और इसको फ्रीज़ करना ज़रूरी है क्योंकि वरना फिर ब्लूबेरी का जो कॉम्पोट है वो ऐसे नीचे चला जाएगा बह के। तो इसके लिए आपने इसको एक डेढ़ घंटा फ्रीज़ कीजिएगा और उसके बाद इस पर रूम टेम्परेचर पे आया हुआ कॉम्पोट डालना है। गर्म मत डालिएगा, मुझे बहुत सब्र की कमी है तो मैंने गर्म ही डाल दिया था। और इसको भी फ्रीज़र में रख देना है हमने पाँच छः घंटे के लिए। पाँच छः घंटे के बाद जब सेट हो जाएगा तो पाँच मिनट रूम टेम्परेचर पर रखिए। उसके बाद देखिए कितनी ईजीली ये निकल आता है। और बस केक कट करने से पहले फिर आपने इसको आधा घंटे के लिए तकरीबन फ्रीज़र में रखना है। लेकिन जैसे मैंने कहा मुझमें सब्र की बहुत कमी है तो मैंने फटाफट इसको कट किया। नीचे से देखिए बटर और हमारा बिस्किट्स का मिक्सचर था वो कितने ईजीली निकला है हमारा cheesecake. बस मैं इसको कट कर रहा हूँ तो इसके जो लेयर्स है वो इवन तो हुए हैं, लेकिन फिनिशिंग उतनी अच्छी नहीं कटिंग के वक्त, क्योंकि ये no bake cheesecake है ना, तो ये बहुत रूम टेम्परेचर पे सॉफ्ट हो चुका था। लेकिन मुझमें बिल्कुल भी सब्र की कमी है बहुत ज़्यादा, तो मैंने इसको फटाफट कर लिया। टेस्ट की गारंटी मैं आपको देता हूँ, लुक्स भी वैसे भी अच्छी आए है। बस आप लोग इसको फ्रोज़न फ्रोज़न ही कट कीजिएगा और खाने से पहले पाँच दस मिनट फिर रूम टेम्परेचर पर रखिएगा सारे पीसेस कट करके। तो cheesecake तैयार है, ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपका चीज़।